हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग जो है TTL Series के बारे में या TTL logic family के बारे में और ज़्यादा डिटेल में बात करेंगे। तो देखिए, जैसे हमने three input TTL NAND gate का तो कंस्ट्रक्शन और उसकी वर्किंग के बारे में डिस्कस किया था, इसके अलावा भी जो transistor-transistor logic की सीरीज़ जो होती है, आज हम लोग उसके बारे में बात करते हैं। So first we write TTL series. देखिए, इसमें क्या होता है कि the TTL gate has a number of circuits in its series. They have been developed to provide a wider choice of speed and power dissipation characteristic. There are five series in the TTL family. ठीक है, तो TTL series की हम लोग बात करेंगे तो डिफरेंट जो गेट्स हैं वो TTL logic के थ्रू डिज़ाइन किए गए हैं और जनरली अगर हम क्लासीफाई करें तो TTL series में there are five series, TTL family में पाँच सीरीज होती है। ठीक है, तो अगर इसको हम क्लासीफाई करने की बात करें तो मान लीजिए हमने कहा कि इसे, इसको अगर हम टेबल फॉर्म में आपको बताते हैं तो पहले हमने लिखा वर्जन, ये हो गया वर्जन, उसके बाद नेक्स्ट है आपका एब्रीविएशन, एब्रीविएशंस, उसके बाद नेक्स्ट है प्रोपेगेशन डिले, प्रोपेगेशन डिले, अब वो भी हम नैनो सेकेंड में यहाँ पे लिखते हैं। ठीक है, ये हो गया। फिर है आपका पावर डिसिपेशन। पावर डिसिपेशन मतलब कि जब हम उस आईसी को या उस सर्किट को या उस TTL आईसी को यूज़ कर रहे हैं तो during the use of that IC कितना पावर डिसिपेट होता है, तो that is called power dissipation. और पावर डिसिपेशन जनरली जो है मिली वॉट में ही पावर डिसिपेशन, इसको जनरली मिली वॉट में रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद है आपका maximum clock call rate, maximum clock rate. Maximum clock rate किसमें रिप्रेजेंट करते हैं? जनरली मेगा हर्ट्ज में, मेगा हर्ट्ज। और लास्ट कॉलम में हम आपको बताते हैं फैन आउट कितना है। फैन आउट फैन इन क्या होता है ये हम प्रीवियस लेक्चर में आपको डिस्कस कर चुके हैं। ठीक, तो अब इसमें मान लीजिए से पहला वर्जन हम लोग लेते हैं कि जो स्टैंडर्ड वर्जन होता है। ठीक है, स्टैंडर्ड वर्जन जो TTL logic family का होता है उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? उसको रिप्रेजेंट करते हैं TTL से। प्रोपेगेशन डिले जनरली दस नैनो सेकेंड, पावर डिसिपेशन होता है तकरीबन दस मिलीवाट, मैक्सिमम क्लॉक रेट जो होती है वो होती है 35 मेगाहर्ट्ज़ और फैन आउट जो होता है वो होता है 10। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट जो वर्जन आता है वो है आपका low power, low power version. ठीक है, तो इसको रिप्रेजेंट करते हैं एल टी टी एल से। इसका जो प्रोपेगेशन डिले होता है वो होता है 33 नैनो सेकेंड, पावर डिसिपेशन करीब 1 मिलीवाट। ठीक है, मैक्सिमम क्लॉक रेट होता है इसमें 3 मेगाहर्ट्ज़ और फैन आउट इसका भी 10 होता है। उसके बाद नेक्स्ट के बाद आता है आपका हाई स्पीड TTL. तो अब हम यहाँ पे लिखते हैं हाई स्पीड TTL, तो इसको एब्रीवेट करते हैं HTTL से, मतलब हाई स्पीड TTL। इसमें क्या होता है, प्रोपगेशन डिले होता है कितना, 6 नैनो सेकेंड, पावर डिसिपेशन होता है 22 milliwatt, maximum clock rate frequency होती है 50 मेगाहर्ट्ज़ और फैन आउट इसका भी होता है 10। नेक्स्ट आप आ जाइए, हाई स्पीड TTL के बाद होता है Schottky TTL, that is S C H O, क्योंकि इसमें शॉटकी डायोड का यूज होता है तो this is called Schottky TTL। इसको दिखाते हैं एस टी टी एल से। ठीक है, इसका जो प्रोपेगेशन डिले होता है वो होता है 3 nano second, power dissipation 19 milliwatt, maximum clock rate 125 megahertz और फैन आउट हो गया आपका 10। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका लो पावर शॉटकी। तो next is low power Schottky TTL family. तो इसको दिखाते हैं ऐसे लो पावर शॉटकी और फिर लिख देते हैं TTL। इसमें क्या होता है, इसका प्रोपगेशन डिले होता है 9.5 नैनो सेकेंड, पावर डिसिपेशन इसमें बहुत कम होता है, 2 मिलीवाट होता है, मैक्सिमम क्लॉक रेट जो होती है इसकी वो 45 मेगाहर्ट्ज़ होती है और फैन आउट जो होता है वो इस केस में भी 10 होता है। तो इस तरह से एक जो TTL की जो सीरीज होती है जिसमें 5 तरह के TTL गेट्स होते हैं वो हमने आपको बता दिया, standard, low power, high speed, Schottky, low power Schottky etcetera. अब इसमें क्या होता है कि अलग-अलग एग्जाम्पल लेके हर एक के बारे में हम थोड़ा सा आपको ब्रीफ में बता देंगे तो आपको आसानी रहेगी उसकी वर्किंग वगैरह समझने में। तो पहला हम स्टार्ट करते हैं, मान लीजिए स्टैंडर्ड सीरीज 54/7400 TTL। तो जो देखिए स्टैंडर्ड सीरीज जो होती है TTL logic family की, वो होती स्टैंडर्ड।
Series ये कितनी होती है? ये होती है fifty four oblique seventy four hundred T T L, ठीक है, ये स्टैंडर्ड सीरीज होती है। इसमें क्या होता है कि the standard TTL gate was the first version of the TTL family, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि जो बेसिक गेट है इसका स्टैंडर्ड TTL का, ये हमने पिछले वीडियो लेक्चर में जो आपको three input TTL NAND gate बनाया था वही इसका बेसिक स्टैंडर्ड गेट सर्किट होता है। उसको दोबारा यहाँ बनाने की ज़रूरत नहीं है, टाइम वेस्ट होगा, आप पिछले वीडियो लेक्चर को रिफर कर लीजिएगा। तो जो उसमें हमने three input TTL NAND gate बनाया था वही उसका बेसिक गेट सर्किट होता है। इसमें क्या होता है कि the use of multiple emitters is a major contribution to derive fast switching speeds of TTL. Low output impedance is attained with totem pole output stage consisting of transistor Q3 and Q4. तो Q3 और Q4 को हम टोटेम पोल अरेंजमेंट में जब यूज़ करते हैं तो हमें लो आउटपुट इम्पीडेंस मिलता है। और लो आउटपुट इम्पीडेंस से फ़ायदा ये होता है कि which also results in improved noise immunity and faster switching, ठीक है। अब स्टैंडर्ड सीरीज TTL में जो कंपोनेंट्स बनाए जाते हैं उसमें आप ये, ये समझ लीजिए कि उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट जनरली डिज़ाइन किए जाते हैं। जैसे आपका हो गया शिफ्ट रजिस्टर, ठीक है, फिर है आपका काउंटर्स, फिर है डिकोडर, मेमोरीज, डाटा सेलेक्टर और arithmetic elements in addition to SSI devices and arithmetic element, arithmetic elements in addition to, in addition to SSI devices. तो ये सारे जो है स्टैंडर्ड TTL Series में डिज़ाइन किए जाते हैं। अब उसके बाद हम लोग बात करते हैं लो पावर TTL की, ठीक है। तो जो लो पावर TTL होता है उसको कैसे डिज़ाइन करते हैं, तो simply first we write low power TTL fifty four oblique seventy four L, seven four L double zero Series, ठीक है। इसमें क्या होता है कि low power TTL circuit designated as seventy four L double zero series have essentially the same basic circuit as the standard 7400 series except that all the resistor value values are increased. तो ये इसका जो सर्किट डायग्राम होता है ये भी स्टैंडर्ड TTL की तरह ही होता है, बस अंतर इतना होता है कि जो रजिस्टर यूज होते हैं उनकी वैल्यू इसके अंदर ज़्यादा होती है, यानी रजिस्टर की वैल्यू इंक्रीज कर दी जाती है। Since an increase in resistance results in the reduction of power dissipation, the power requirements of low power gates are less than one tenth of that of standard of IC. तो स्टैंडर्ड सीरीज में जितना पावर डिसिपेशन होता है उसका तकरीबन वन टेंथ जो है पावर डिसिपेशन होता है लो पावर वाली सीरीज में, ठीक है। अब इसमें हम बात करें series fifty four L oblique seventy four L devices have a power dissipation of only one milliwatt per gate, जैसे अभी हमने आपको टेबल में दिखाया है, <clears throat> and an average propagation delay of thirty three nano second. अब इसमें किस तरह के जो कंपोनेंट डिजाइन किए जाते हैं, इसमें डिजाइन किए जाते हैं low frequency battery operated circuits, low frequency battery operated circuit हो गया। इसके अलावा जैसे लो फ्रीक्वेंसी और बैटरी ऑपरेटेड सर्किट में क्या आ जाएगा, जैसे फॉर एग्जांपल हो गया आपका कैलकुलेटर है, ठीक है, तो ये हो गया, and calculators are well suited for TTL low power series, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट आपका आता है, नेक्स्ट आता है आपका हाई स्पीड TTL, ठीक है। अब आ जाइए आप high speed, high speed TTL, यानी इसको बोलते हैं फिफ्टी फोर एच, एच हो गया हाई स्पीड के लिए, और seventy four H oblique seventy four H double zero series, ये होता है हाई स्पीड TTL की सीरीज, ठीक है। इसमें क्या होता है, the basic circuitry for this series is essentially the same as the standard 7400 series except that smaller resistor values are used and the emitter follower transistor Q3 is replaced by a Darlington pair. तो देखिए जो three input TTL NAND basic NAND gate का आपको बेसिक सर्किट बनाया था पिछले लेक्चर में, तो उसको रिफर कीजिएगा। तो उस सर्किट में और ये हाई स्पीड सर्किट में सारी चीज़ें सेम होती हैं, केवल अंतर इतना होता है कि एक तो जो रजिस्टर वैल्यू होती है, ठीक है, इसके अंदर जो रजिस्टर्स यूज होते हैं, रजिस्टर वैल्यूज, वो स्मॉलर रहते हैं देन स्टैंडर्ड वर्जन से, पहली चीज़ तो ये है। और दूसरा उसमें देखिए जो Q1 emitter follower transistor use किया था Q3, तो यहाँ पे Q3 is replaced by replaced by a Darlington pair, by a Darlington pair, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि hence the output section consist of a Darlington pair Q3 and Q4, यानी कि जो आउटपुट सेक्शन है उसमें एक डार्लिंगटन पेयर होगा Q3 और Q4 को लेते हुए। तो यानी कि पिछले आप उसमें देखिए, पिछले सर्किट डायग्राम में देखिए, उसमें जो चेंजेस होंगे वो मैं यहाँ उसके आगे का चेंज मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ आपको कि जो Q3 है, ठीक है, पिछले सर्किट डायग्राम डायग्राम में आप देखिए ये जो Q3 जो ट्रांजिस्टर है, ठीक है, इससे क्या होगा, इसके एमीटर से आप ये निकालिए और यहाँ पे क्या होगा कि Q4 और Q5 ये दो transistor as a Darlington pair connect होंगे और बाकी सर्किट फिर ऐसे पूरा होगा। तो ये चेंज आएगा स्टैंडर्ड सर्किट में और इसमें आपके हाई स्पीड में। Clear. This arrangement provides slightly higher speed, यानी कि सिक्स नैनो सेकेंड पर गेट स्पीड बढ़ जाती है देन द स्टैंडर्ड गेट. और लेकिन चूंकि रजिस्टर स्मॉलर होते हैं इसलिए पावर डिसिपेशन कम होता है। अब इस जनरली जो आपके हाई स्पीड TTL होते हैं इसमें कौन-कौन से कंपोनेंट डिज़ाइन किए जाते हैं, तो इसमें देखिए जनरली डिज़ाइन किए जाते हैं master slave flip flop, master slave flip flops हो गया, इसके अलावा एज ट्रिगर्ड फ्लिप फ्लॉप हो गया, एज ट्रिगर्ड फ्लिप फ्लॉप हो गया, और इसमें जो इस हाई स्पीड में जो आपके मास्टर स्लेव और edge triggered flip flop design किए जाते हैं, they are capable of operating with clock input frequency as high as high as high as up to 50 megahertz. तो इनकी जो क्लॉक फ्रीक्वेंसी होती है 50 मेगाहर्ट्ज तक की क्लॉक फ्रीक्वेंसी पे भी ये काम करते हैं, हाई स्पीड TTL जो होते हैं, ठीक है। अब उसके बाद आपका अभी इसमें दो दो फैमिली और रह गई, ठीक है। एक है आपका शॉर्टकी TTL और दूसरा है आपका लो पावर शॉर्टकी TTL, ठीक है। तो इसको हम लोग जो है नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे क्योंकि आज का लेक्चर काफ़ी लेंदी हो जाएगा, ठीक है। तो शॉर्टकी TTL और लो पावर शॉर्टकी TTL को हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करते हैं। तो I hope कि आज का जो कंटेंट था ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.